How to fix Redmi Go Back button not working problem. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है back button not working problem को फिक्स कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो बैक बटन है अगर वो काम नहीं करते तो आप मोबाइल को बैक करने में प्रॉब्लम फेस कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, कैसे इस प्रॉब्लम से बचना है, कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो वो सब दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम डिस्कस करेंगे। कुछ यहाँ पर ट्रिक्स मैं आपको बताऊँगा कैसे करके आप बैक बटन को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपका बैक बटन में ख़राबी हो चुका है तो आपको कोई मैं आपको एडिशनल सेटिंग्स बता देता हूँ जिसके मदद से आप बैक बटन यूज़ कर पाओगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते और देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करें। लेकिन शुरू करने से पहले आप जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट वो मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें जो है दोस्तों एक बार मोबाइल को रिस्टार्ट करके सबसे पहले चेक करके देखना है। अगर रिस्टार्ट से होता है ठीक है, नहीं होता है प्रॉब्लम सॉल्व तो जाइए मोबाइल के सेटिंग पर और अपना टॉकबैक मोड अगर ऑन है तो उसको बंद कर दीजिएगा। टॉकबैक मोड आपको मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग और यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी पर। तो टॉकबैक मोड अगर अगर ऑन है तो आपको उसे ऑफ करना होगा। ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पर इसको जो है बंद करना होगा। तो ये इस तरीके से बंद होते हैं। ठीक है, टॉकबैक मोड ऑन होने से दोस्तों यहाँ पर आपको काफ़ी दिक्कतें हो सकती है, तो टॉकबैक मोड को बंद ज़रूर से करना। ठीक है, टॉकबैक मोड अगर आपको यूज़ करना नहीं आते तो दो फिंगर से आप यूज़ कीजिए अपनी स्क्रीन को, ऊपर जाने के लिए भी और साइड में जाने के लिए भी दो उंगली आपको यूज़ करना है। ठीक है, उससे क्या होगा, आपका स्क्रीन स्लाइड कर पाओगे आप। तो ये करके देखिए, अगर टॉकबैक मोड इसका रीज़न है तो अभी अभी के अभी आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए टॉकबैक मोड से आपको कोई भी दिक्कतें नहीं हो रहा है, फिर भी बैक बटन काम नहीं कर रहा है, तो आप दोस्तों यहाँ पर क्विक बॉल, ठीक है, क्विक बॉल करके एक ऑप्शन आते हैं एक्सप्लोर न्यू फीचर्स में, तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। उसको अगर यूज़ करते हैं तो बैक बटन आपको यहाँ पर आसानी से मिल जाएगा। ये रहा बैक बटन, तो यहाँ से आप बैक कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपको यूज़ करना है कर सकते हैं। वहाँ पर सिर्फ बैक बटन ही नहीं है, होम बटन भी है, रिसेंट बटन भी है। ठीक है, साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, मोबाइल को एक बार अपडेट करके देखिए, सॉफ्टवेयर अपडेट। सॉफ्टवेयर अपडेट करने से भी ये प्रॉब्लम जो है फिक्स हो जाएगा। तो करके देखिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होता है ठीक है, नहीं होते तो आप मोबाइल को फैक्ट्री रीसेट करके भी देख सकते हैं, क्योंकि फैक्ट्री रीसेट करने से भी दोस्तों इस तरह का जो इशू रहते हैं वो फिक्स्ड हो जाते हैं। ठीक है, तो फैक्ट्री डेटा रीसेट आप करके देखें, उससे आपका काम बन जाना चाहिए। अगर आपको फैक्ट्री रीसेट करने में दिक्कत हो रहा है तो मत कीजिए, आपको यहाँ पर एक एप्लीकेशन मिलेगा नेविगेशन बार करके, उसको ही आप इंस्टॉल करके यूज़ करें। यहाँ पर आपको बैक बटन, होम बटन सब नीचे पर ही मिल जाएगा। ठीक है, इस तरीके से। तो ये आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया तरीके से ये चीज़ काम करते हैं। और इसमें एक खासियत भी है, आप इस बटन्स के जो कलर है उसको भी चेंज कर सकते हैं। ठीक है, बटन कलर में।
इस तरीके से। तो अगर आपको चेंज करना है, यूज़ करना है तो आप ये भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब एडिशनल सेटिंग्स है, तो आप इसके मदद से फिक्स कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए आपका जो यहाँ पर बैक बटन है जो कि डिफ़ॉल्ट में आते हैं, उसको आपको परमानेंटली फिक्स करना है, तो फिर दोस्तों यहाँ पर आपको जाना होगा टेक्नीशियन के पास, ठीक है। अगर जो सॉल्यूशन मैंने दिया है आपसे आपका जो प्रॉब्लम है उसे फिक्स नहीं हो रहा है तो जाना होगा टेक्नीशियन के पास और वो कुछ ना कुछ करेंगे इसके लिए और उसके बाद ही आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको कम्प्लीटली सॉल्यूशंस और तरीका जो है फॉलो करना होगा, तभी आपका प्रॉब्लम फिक्स होगा। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.